नमस्कार दोस्तों, मैं सूरजमल आपके अपने यूट्यूब चैनल पे आप सब लोगों का स्वागत करता हूं। आज हम बात करने जा रहे हैं एस लिमिटेड कंपनी के बारे में, Action Construction Equipment Limited. आज हम इस वीडियो में इस कंपनी के बारे में फुल डिटेल में चर्चा करेंगे। ये कौन से इक्विपमेंट बनाती है, कौन सी इंडस्ट्रीज़ को इसके इक्विपमेंट सप्लाई होते हैं और आने वाले टाइम पे इसके इक्विपमेंट की डिमांड कैसी रहेगी और ये कंपनी है कौन कौन सी नई अपॉर्चुनिटी जब मार्केट में देख रही है और इस कंपनी के आने वाले टाइम पे क्या प्लान और क्या स्ट्रेटजी है ताकि ये मैक्सिमम मार्केट को अपने साइड में गेन कर सके। तो इस वीडियो में फुल डिटेल में बात करेंगे। तो चलो वीडियो की शुरुआत करते हैं। ये जो कंपनी है मैन्युफैक्चरिंग भी करती है और मार्केटिंग भी करती है। हाइड्रोलिक मोबाइल क्रेन्स का, मोबाइल टावर क्रेन्स का, मटेरियल हैंडलिंग इक्विपमेंट जैसे फोकलिफ्ट्स, रोड कंस्ट्रक्शन में काम आने वाले backhoe loader, compactors, motor graders और एग्रीकल्चर इक्विपमेंट जैसे ट्रैक्टर, हार्वेस्टर और रोटोवेटर्स। मैन मैन इन क्षेत्र में कंपनी कारोबार करती है। इस कंपनी की शुरुआत 1995 में हुई थी और इसका आईपीओ है वो 2006 में आया था। इस कंपनी का भी करंट में मार्केट जो कैपिटल है वो 2545 करोड़ रुपए है और करंट प्राइस इसका शेयर का है वो दो सौ चौदह रुपये पर शेयर के हिसाब से भी कंपनी ट्रेड कर रही है। इसकी आरओसी और आरओई आप देखें तो अच्छी है, फेस वैल्यू दो पे भी ट्रेड कर रही है। अब अगर हम बात करें इसके पोर्टफोलियो की तो ये कंपनी है क्रेन्स के अंदर अपना कारोबार करती है, जिसके अंदर pick and carry cranes, lorry loaders, construction equipment जिसमें backhoe loaders, wheel loader, soil compactors, material handling जिसके अंदर फोक लिफ्ट ट्रक्स हैं, वेयर हाउसिंग इक्विपमेंट्स हैं एंड पाइलिंग रिग्स है। एग्रीकल्चर के अंदर ये ट्रैक्टर बनाती है, ट्रैक कंबाइन है, व्हील हार्वेस्टर है और रोटोवेटर का मैन्युफैक्चरिंग करती है और मार्केटिंग भी करती है। अब हम बात करते हैं कंपनी के लेटेस्ट इनोवेशंस के बारे में। कंपनी ने तीन नए मॉडल हैं वो इनोवेट किए हैं और उनको लॉन्च भी कर दिया है, जिसके अंदर इन्होंने क्या किया कि दो अलग-अलग इक्विपमेंट्स को इन्होंने कंबाइन करके एक इक्विपमेंट बना दिया है, तो टू इज टू वन जो हो गया। और इसके अंदर जो कॉस्ट है वो सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट इन्होंने कम करने की कोशिश की है और इसके अंदर ये आर टी ओ अप्रूव्ड भी है और इसको एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में इनको ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी नहीं आती है। और इसकी जो कैपेसिटी है वो लगभग सेकंड नंबर वाले की पंद्रह से बीस टन की है। ये जो है इन्होंने टू इज टू वन है, जिसके अंदर जो कॉस्ट है उन्होंने रिड्यूस करके sixty to seventy percent cost को रिड्यूस किया है। अब अगर हम बात करें मार्केट लीडरशिप की, ये जो कंपनी है इंडिया की largest pick and carry crane की मैन्युफैक्चर है, जिसके अंदर 63% इसका डोमेस्टिक मार्केट शेयर है। और अगर मोबाइल क्रेन्स की बात करें तो उसके अंदर इसका 60% मार्केट शेयर है टावर क्रेन सेगमेंट के अंदर इस कंपनी का। ये जो कंपनी है इंडिया की थर्ड लार्जेस्ट फोकलिफ्ट बनाने वाली कंपनी है गोदरेज और कियोन के बाद में इंडिया में। अब बात करें कि ये कंपनी कौन-कौन सी इंडस्ट्रीज़ को सर्व करती है, तो कंस्ट्रक्शन के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर, मैन्युफैक्चरिंग, लॉजिस्टिक, एग्रीकल्चर और फार्मा इंडस्ट्रीज को ये कंपनी है अपने इक्विपमेंट सप्लाई करती है। अगर हम बात करें इसका रेवेन्यू ब्रेकअप, तो यहाँ एफ आई ट्वेंटी वन के हिसाब से मैंने यहाँ पे कैलकुलेट किया है। तो जो क्रेन सेगमेंट है वो 65% रेवेन्यू कंट्रीब्यूट करता है और agriculture equipment 16%, construction equipment 11% और मटेरियल हैंडलिंग इक्विपमेंट है वो 8% का कंट्रीब्यूशन इसके टोटल रेवेन्यू में देता है। सेल्स नेटवर्क देखें इसका तो लगभग 100 इसके कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट के डीलर हैं और 200 एग्रीकल्चर के जो डीलर हैं वो अक्रॉस द कंट्री हैं। ये जो कंपनी है इसके जो ऑफिसेज हैं और रीजनल ऑफिस हैं वो मैक्सिमम बड़ी-बड़ी सिटीज़ के अंदर अवेलेबल हैं। उसकी लिस्ट मैंने यहाँ पे आपको दी है। अब अगर हम बात करें इसकी फाइनेंशियल्स की, मोटा-मोटा बाकी जो फाइनेंशियल है डिटेल में हम इस वीडियो में आगे बात करेंगे। तो इसका जो फाइनेंशियल है पिछले साल के मुकाबले अभी फ़िलहाल की जो 9 महीने का अभी रिजल्ट आए हैं उसके अंदर ये ऑलरेडी उसके बराबर कर चुकी है और इसका जो मार्जिन है वो लगभग 10% के आसपास है। तो यहाँ से इंक्रीज होने के चांसेज बहुत ज़्यादा हैं। तो आने वाले टाइम पे जैसे ही मार्जिन इंप्रूव होगा तो इसकी जो प्रॉफिटेबिलिटी है या पेट है वो इंक्रीज होगा और वो शेयर होल्डर को अच्छा खासा रिवार्ड करेगा। अब बात करें कि इंटरनेशनल प्रेजेंस कैसी है, तो इंडिया के अलावा ये लग बाहर जो इंटरनेशनल अदर कंट्रीज हैं उसके अंदर भी अपना आइटम है वो एक्सपोर्ट करती है लगभग 25 से ज़्यादा कंट्रीज के अंदर में। इस कंपनी का एक्सपोर्ट जो सेगमेंट है वो लगभग टोटल रेवेन्यू के अंदर 7% का कंट्रीब्यूशन करता है और कंपनी का अभी जो टारगेट है कि आने वाले 2 से 3 साल के अंदर जो 7% का कंट्रीब्यूशन है रेवेन्यू के अंदर उसको यहाँ से इंक्रीज करके 15% तक ले जाना है। तो आने वाले टाइम पे जो एक्सपोर्ट से जो रेवेन्यू आएगा वो टोटल रेवेन्यू के अंदर लगभग 15% का कंट्रीब्यूशन करेगा। तो ये एक कंपनी के लिए बहुत ही अच्छी पॉजिटिव न्यूज़ है। अब अगर हम बात करें इसके क्लाइंट बेस की, तो क्लाइंट बेस को मैंने यहाँ 3 भागों में डिवाइड किया है। पहला इंफ्रास्ट्रक्चर, जिसके अंदर L N T, India Bull real estate, D L F, Adani, Reliance Industries, P N C infra, Ashoka Buildcon, I R B infra, H C C, N C C, G M R infra, Welspun, Tata project, Essar group, A B group, Reliance infra, Sadbhav. अब अगर हम बात करें दूसरा manufacturing sector, A C C, Dabur, Mahindra group, Century Ply, Gulf Oil, Future Group, I F B, Honeywell, Sun Pharma, Havells, Novartis, A B B, UltraTech, Tata Steel, Siemens, Uflex, J S W Steel, Tata Motors, Exide, E I L, Cadila, Bosch, Hero Moto, J K Lakshmi Cement, Green Ply, Jindal Steel and Power, Trident Group, Berger Paints.
तीसरा government sector, Indian Air Force, Ministry of Defence, IFFCO, BHEL, Coal India, RITES, Indian Oil, BEML, ONGC, HPCL, BPCL, HAL, NHPC, NTPC, Power Grid, Nelco, NBCC, SAIL, Indian Railway, Delhi Metro and Bharat Dynamics. तो इसके जितने भी सेक्टर हैं उनके बड़े बड़े लीडर्स के क्लाइंट हैं। तो ऐसा भी नहीं है कि ये कंपनी एक पर्टिकुलर कंपनी के ऊपर या एक पर्टिकुलर क्लाइंट के ऊपर डिपेंड हो। तो वो इसका जो कंसंट्रेशन है वो हर क्षेत्र की हर बड़ी कंपनी के ऊपर है। तो इससे इसका जो रेवेन्यू है वो भी डाइवर्सिफाइड है और इससे इस कंपनी का पॉजिटिव आउटलुक है वो आपके सामने आता है। अब अगर हम बात करें इसकी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ की, कंपनी की चार मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ हैं। जो मेन है वो पलवल हरियाणा के अंदर लोकेटेड है और दो इसकी फैब्रिकेशन यूनिट्स हैं। एक इसका आर एन डी सेंटर है जो फरीदाबाद में है। इस कंपनी के पास में लगभग 90 एकड़ की इंडस्ट्रियल लैंड अवेलेबल है और जो फिलहाल ये कंपनी है ओनली 45 एकड़ की लैंड ही यूटिलाइज कर रही है। तो इसके पास आने वाले टाइम पे एक स्कोप बचता है कि अगर ये आने वाले फ्यूचर में अगर कैपेक्स करना चाहे तो इसके पास ऑलरेडी 45 एकड़्स की इंडस्ट्रियल लैंड अवेलेबल है। तो अगर इसको कैपेक्स करना है तो उसके लिए इसको अलग से ज़मीन खरीदने की रिक्वायरमेंट नहीं है। तो ये कंपनी के लिए एक अच्छी और पॉजिटिव न्यूज़ है। अगर हम बात करें इस कंपनी की कैपेसिटी की, तो ये कंपनी एक साल के अंदर 9000 यूनिट की के आसपास क्रेन बनाती है। एग्रीकल्चर इक्विपमेंट 9000 unit per annum, material handling equipment 1800 unit per annum और कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट 1500 यूनिट पर एनम के हिसाब से बनाती है। तो टोटल इस कंपनी की 21,300 यूनिट की कैपेसिटी है ईयरली बेसिस पे। अब अगर हम बात करें, ये जो कंपनी है सितंबर 2021 के अंदर एक क्यूआईपी लेके आई थी जो लगभग 56 लाख इक्विटी शेयर्स को दो रुपये की फेस वैल्यू पे 242 रुपीज़ पर शेयर के भाव पे इन्होंने अलॉटमेंट किया था, जिससे 135 करोड़ रुपए का इनको कंपनी को मिले थे। और वो जो 135 करोड़ रुपए हैं वो आने वाले टाइम पे कैपेक्स के अंदर यूज किए जाएँगे और डेबिट को कम करने में यूज लिए जाएँगे। जो अलॉटमेंट इन्होंने किया वो कौन-कौन सी कंपनीज को किया है, उसके अंदर बहुत बड़े-बड़े नामची नाम आपके सामने हैं। Max Life Insurance, Morgan Stanley, Doric Asia Pacific Small Cap Fund, H D F C Trustee Company Limited, Sundaram Mutual Fund. तो आप सोच सकते हैं कि कितने बड़े-बड़े इन्वेस्टर हैं वो इस कंपनी के अंदर अपना इंटरेस्ट दिखा रहे हैं और उन-, उनका कितना कॉन्फिडेंट इस कंपनी के अंदर है। तो ये एक अच्छी और पॉजिटिव न्यूज़ है कि अगर जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं वो इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अब ऐसा क्या है कि इस कंपनी का जो फ्यूचर आउटलुक है वो अच्छा है।
अभी क्या है कि गवर्नमेंट ने पीएम गति शक्ति प्लान के तहत लगभग 100 लाख करोड़ रुपए का नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर मास्टर प्लान का शुरुआत कर दी है, तो उससे इस कंपनी को बहुत सारा बेनिफिट मिलेगा, वो हम इस वीडियो में आगे बात करेंगे। दूसरा है गवर्नमेंट की एक स्कीम और है 1.5 dollar trillion under national infrastructure है, जो 2019 से 2025 के बीच में अभी उसके अंदर भी कार्य चल रहा है, काम चल रहा है, वो भी इस कंपनी के लिए एक पॉजिटिव चीज़ है। अब हम बात करते हैं इस कंपनी का जो इंडस्ट्री वाइज फ्यूचर आउटलुक क्या है और उस इंडस्ट्री को केटर करने के लिए ये जो कंपनी है एस, वो कौन सी प्लानिंग कर रही है, तो हम यहाँ पे इंडस्ट्री वाइज यहाँ पे बात करेंगे। जो क्रेन्स इंडस्ट्री है वो जो एशिया पैसिफिक एरिया है उसके अंदर बोलने की हाईएस्ट रेट से ग्रोथ करेगी 2020 से लेकर 2022 तक, क्योंकि यहाँ बहुत सारी कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ हो रही हैं जो इमर्जिंग इकोनॉमीज हैं उनके अंदर, जैसे चाइना, इंडिया और फिलीपींस के अंदर। और ये कंपनी है वो तीनों जगह ही काम करती है, इंडिया के अंदर भी अपना कारोबार करती है और चाइना और फिलीपींस के अंदर अपना जो है वो आइटम है वो एक्सपोर्ट भी करती है। अब बात करते हैं जो मोबाइल क्रेन का मार्केट है वो यहाँ से अच्छा खासा राइज होगा, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर अभी काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हो रहा है गवर्नमेंट की साइड से भी और बाकी प्राइवेट प्लेयर्स हैं उनकी साइड से भी। अब अगर हम बात करें तीसरा कि जो क्रेन मार्केट है उसका एस्टिमेट है कि 2020 से 2025 के बीच में लगभग 142% के हिसाब से इंक्रीज होगा। तो आप सोच सकते हैं कि यहाँ पे कितना बड़ा स्कोप है आने वाले 2 से 3 साल के लिए। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है उसमें 1 ट्रिलियन डॉलर का पोटेंशियल है ये 2025 तक। और अभी क्या है इंडस्ट्रियल कैपेक्स यहाँ पे अभी इंडिया के अंदर हो रहा है, तो उससे भी इस कंपनी को बेनिफिट होने वाला है। तो अब इस कंप जो बेनिफिट है इसके अंदर, तो उसको कैटर करने के लिए या उसको आप ये जो कंपनी कैप्चर करने के लिए ऐसे कौन से स्ट्रेटजी या इनिशिएटिव्स ले रही है, तो ये आने वाले टाइम पे इस कंपनी का फोकस है कि जो 60% पे भी यूटिलाइजेशन है उसको यहाँ से इंक्रीज करके और बढ़ाया जाए और जो अभी मार्केट के अंदर अपॉर्चुनिटी है उसको कैप्चर किया जाए। दूसरा है ये जो कंपनी है वो नई नई नेक्स्ट जनरेशन की सीरीज की क्रेन है वो लॉन्च कर रही है और जो टेक्नोलॉजी है उसको अपग्रेड कर रही है और मल्टी एक्टिविटी क्रेन्स हैं वो लॉन्च कर रही है ताकि जो इसके बाकी कंपटीटर्स हैं वो उनको बीट कर सके। और नई नई ये जो बिगर क्रेन्स हैं उनको इंट्रोड्यूस कर रही है अभी अपने पोर्टफोलियो के अंदर। अब अगर हम बात करें कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट, कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट के अंदर ऐसा कौन सा फ्यूचर आउटलुक है एक तो इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर अभी इन्वेस्टमेंट हो रहा है गवर्नमेंट की साइड से भी, सेंट्रल गवर्नमेंट की साइड से भी, स्टेट गवर्नमेंट की साइड से भी, तो उससे भी इसको बेनिफिट हो रहा है, बेनिफिट मिल रहा है। दूसरा क्या हो रहा है कि अभी रेजिडेंशियल और कॉमर्शियल कंस्ट्रक्शन की एक्टिविटी है वो इंक्रीज हो रही है, क्योंकि इंडिया के अंदर अभी population day by day increase हो रही है और लोगों की जो इनकम है वो भी अभी यहाँ पे बढ़ रही है। उसकी वजह से रेजिडेंशियल और कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ हैं वो इंक्रीज हो रही है। तीसरा है जो रोड का डेवलपमेंट है वो चाहे आप सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से देखें या स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से, टीयर वन सिटी या टीयर टू सिटी और अर्बन एरियाज या रूरल एरियाज के अंदर भी अभी है जो उसका काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो रहा है, तो उसकी वजह से भी इस जो कंपनी है इसको बेनिफिट होने वाला है, क्योंकि उसके अंदर बैक हैक लोडर्स की और कंस्ट्रक्शन मशीनरी की रिक्वायरमेंट यहाँ पे ज़्यादा पड़ने वाली है आने वाले टाइम पे। तो इस अपॉर्चुनिटीज़ को ग्रैब करने के लिए, कैप्चर करने के लिए कंपनी की क्या प्लान है? कंपनी का जो मेन फोकस है वो है बैक हुक लोडर पे, क्योंकि जो बैक हुक लोडर है उसका मार्केट साइज लगभग 8000 से 9000 करोड़ रुपए पर ईयर का है। तो ये कंपनी चाहती है कि इसके अंदर अपना वर्चस्व बनाए और मैक्सिमम से मैक्सिमम मार्केट शेयर है इसके अंदर कैप्चर करे। ये जो कंपनी है इसका टारगेट है अगले तीन से पाँच साल के अंदर कि लगभग 50% की ग्रोथ है इसके अंदर ये अचीव करना चाहती है। और इसने अभी एक लेटेस्ट जो सिर्फ ओनली एक्सपोर्ट पर्पज़ के लिए इन्होंने एक बैक हुक लोडर है वो लॉन्च किया है ओनली फॉर यूरोपियन कंट्रीज के लिए। उसके अंदर पर्किंस इंजन उन्होंने इंस्टॉल किया है जो यूरोपियन कंट्रीज को ये एक्सपोर्ट करेंगे। तो ये जो कंपनी है इसका मैनेजमेंट है अग्रेसिव है और इनोवेटिव आइडियाज़ हमेशा करता रहता है ताकि ये मैक्सिमम से मैक्सिमम अपॉर्चुनिटी है वो कैप्चर कर सके। अब बात करते हैं मटेरियल हैंडलिंग इक्विपमेंट की। मटेरियल हैंडलिंग इक्विपमेंट है क्योंकि गवर्नमेंट की बहुत सारी स्कीम्स हैं, नेशनल लॉजिस्टिक पार्क बनाने हैं, और अभी क्या हो रहा है कि जो इंडियन मार्केट है उसके अंदर मैन्युफैक्चरिंग हब बन रहे हैं, वेयर हाउसिंग एक्टिविटी ज़्यादा हो रही है, तो उनकी इंक्रीज होना इस कंपनी के लिए एक बेनिफिट है। और मैन्युफैक्चरिंग जो सेक्टर है वो वन डॉलर ट्रिलियन का हो जाएगा 2025 तक, और इंडस्ट्रियल कैपेक्स साइकिल भी अभी इंडिया के अंदर चल रहा है। तो इसकी वजह से इस कंपनी को यहाँ पे बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो नज़र आ रही हैं। तो ये कंपनी का टारगेट है कि आने वाले दो से तीन साल के अंदर मटेरियल हैंडलिंग इक्विपमेंट है उसके अंदर ये 25% अपना मार्केट शेयर है वो कैप्चर करना चाहती है। दूसरी चीज़ है ये जो कंपनी है वो नेटवर्क और टच पॉइंट्स है वो इंक्रीज करना चाहती है अक्रॉस द इंडिया. और प्रीमियम सेक्टर्स हैं, प्रीमियम सेगमेंट है, उसके अंदर ही अपने आप को पेनिट्रेट करना चाहती है। एक इसका दुसान कोरियन रेंज करके एक नया इन्होंने लॉन्च किया है, पोर्टफोलियो प्रोडक्ट है इन्होंने लॉन्च किया है, तो वो उसकी वजह से यहाँ पे अपना मार्केट शेयर है वो इंक्रीज करना चाहते हैं। और इन्होंने अभी लेटेस्ट इलेक्ट्रिक फोर्कलिफ्ट्स है वो भी लॉन्च कर दिया है specially for food beverage and pharma industries के लिए, क्योंकि वहाँ पे इतना ज़्यादा हेवी फोर्कलिफ्ट्स की रिक्वायरमेंट नहीं पड़ती है। तो उसके लिए भी इन्होंने एक अपनी लेटेस्ट है जो इलेक्ट्रिक फोर्कलिफ्ट्स है वो लॉन्च कर दिया है। तो ये कंपनी हमेशा इनोवेटिव और नई नई टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करने के लिए हमेशा आगे रहती है। अब अगर हम बात करें एग्रीकल्चर इक्विपमेंट की, तो इंडिया है वो ट्रैक्टर मैन्युफैक्चरिंग में लगभग आठ लाख ट्रैक्टर्स है पर साल, एवरी ईयर है वो यहाँ से वर्ल्ड के अंदर एक्सपोर्ट करता है, बेचता है ऑन एवरेज। तो लगभग 4.5 परसेंट के सी से। तो आने वाले 2020 से लेकर 2025 तक ये जो इसकी ग्रोथ है वो लगभग 4.5 परसेंट के सी से रहेगी। अब अगर हम बात करें जो गवर्नमेंट का फोकस है रूरल एरियाज़ को डेवलप करने के लिए और जो खेती है, जो फार्मिंग है, उसके अंदर मशीनाइजेशन, उसके अंदर मैक्सिमम से मैक्सिमम मशीनों का यूज हो और मॉडर्न तरीके से आप खेती करें, ये गवर्नमेंट का फोकस है और इनिशिएटिव्स भी इसके लिए गवर्नमेंट ले रही है और इसके लिए काम भी कर रही है। तो इस वजह से इस कंपनी को बेनिफिट होने वाला है। और गवर्नमेंट का एक और प्लान है कि जो एमएसपी है उसको यहाँ से डबल करने का आने वाले कुछ सालों के अंदर, और जो प्रोडक्शन है वो कैश क्रॉप्स का वो ज़्यादा करना चाहती है। जब ऐसा होगा तो जो किसान है उनके हाथ के अंदर ज़्यादा पैसा आएगा और उनकी जो परचेजिंग पावर है फार्मर्स की वो बढ़ जाएगी। तो जब परचेजिंग पावर फार्मर्स की बढ़ेगी तो उसकी वजह से जो ये कंपनी इक्विपमेंट बनाती है एग्रीकल्चर के लिए उसकी सेल्स ज़्यादा होगी। तो ये आने वाले टाइम पे इस कंपनी के लिए एक पॉजिटिव चीज़ है। और जो ट्रैक्टर का डिवीजन है, जो हार्वेस्ट हार्वेस्टर सेगमेंट है, वो लगभग 10.6 परसेंट के हिसाब सी से 2020 से 2025 के अंदर ग्रोथ दिखाएगा। इसके लिए जो एस कंपनी है वो क्या क्या प्लानिंग कर रही है, आने वाले टाइम पे अपना डिस्ट्रीब्यूशन चैनल है उसको अच्छा बनाएगी, मजबूत बनाएगी। दूसरा है ये अपना मार्केट शेयर है इंडिया के अलावा इंटरनेशनल में बढ़ाना चाहती है, जिसके अंदर Myanmar, Iraq, Sudan, Tunisia, East Africa and Ethiopia, वहाँ पे अपना ये मार्केट शेयर बढ़ाना चाहती है और प्रेजेंस भी ज़्यादा करना चाहती है। इन्होंने लेटेस्ट एक फोर्मा रेंज का एक ट्रैक्टर है वो लॉन्च किया है फॉर ओनली इंटरनेशनल मार्केट के लिए। अभी वो इंटरनेशनल मार्केट के अंदर ही ओनली इसको एक्सपोर्ट कर रहे हैं, अभी डोमेस्टिकली इसको सेलिंग नहीं कर रहे हैं। और इन्होंने एक जो ट्रैक्टर है वो 26 एचपी का four by four next generation light weight harvester है वो भी लॉन्च किया है।
और इस कंपनी ने जो तीसरा सबसे बड़ी चीज़ की है एग्रीकल्चर के अंदर अपना मार्केट शेयर गेन करने के लिए फाइनेंशियल टाई अप किया है शेड्यूल्ड कॉमर्शियल बैंक्स के साथ में और एनबीएफसी के साथ में, जिसके अंदर SBI, PNB, IndusInd bank, Cholamandalam finance, Sundaram finance, Magma Fincorp, Adani finance. अब अगर हम बात करें इस कंपनी के प्रॉफिट और लॉस के बारे में, तो मार्च 2011 से लेके आप मार्च 2021 तक देख सकते हैं। मार्च 2011 के अंदर इस कंपनी की जो टोटल सेल्स थी वो छह सौ पचानवे करोड़ रुपए की थी और मार्च 2021 के अंदर आप देखोगे तो बारह सौ सत्ताईस करोड़ रुपए की इस कंपनी की सेल्स है वो ऑलरेडी इसने रजिस्टर कर ली है। अब अगर हम बात करें इस कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट, तो मार्च 2011 के अंदर 59 करोड़ का था और आज की डेट के अंदर इसका 119 करोड़ रुपए का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। और मार्जिन आप देखेंगे तो 9% था 2011 में और मार्च 2021 के अंदर 10% था। और ये कंपनी अभी तक है वेल नोन और इसका अच्छा खासा ब्रांड नेम अभी आप मार्केट में आप सुन सकते हैं और अच्छा खासा इमेज इस कंपनी के अभी बन चुकी है। तो आने वाले टाइम पे क्या है कि इसको मार्जिन को इम्प्रूव करने में या मार्जिन को बढ़ाने में इसको कंपनी को आसानी होगी, क्योंकि जब एक कोई भी ब्रांड नेम बन जाता है तो वो हमेशा ही अपने मार्जिन को हमेशा इंक्रीज कर सकता है। ये एक उसके लिए बहुत बड़ा एडवांटेज रहता है। तो अभी तक क्या हुआ था, इस कंपनी ने अपनी जो ब्रांड की इमेज है या इसने अपनी जो खुद की इमेज है वो उसको बनाया है और अपनी जो डिस्ट्रीब्यूशन एरिया नेटवर्क है उसको इंक्रीज किया है और प्रेजेंस को डोमेस्टिकली और इंटरनेशनली भी इसने भी इंक्रीज किया है। अब अगर हम बात करते हैं इसका नेट प्रॉफिट की, तो मार्च 2011 के अंदर 42 करोड़ का था और मार्च 2021 के अंदर 80 करोड़ का। ईपीएस भी कंस्टेंटली इंक्रीज हो रही है और ये जो कंपनी है वो रेगुलरली डिविडेंड भी अपने शेयर होल्डर्स को देती रहती है। तो ये कंपनी की एक अच्छी बात है। अब अगर हम बात करें इस कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स के बारे में, तो कंपनी का सितंबर 2019 के अंदर 70.87% का शेयर होल्डिंग था प्रमोटर्स का, जो दिसंबर 2021 के अंदर 66.76% का है, जो अच्छा खासा स्टेक माना जाएगा। एफआईएस है वो धीरे धीरे इस कंपनी के अंदर अपना स्टेक है वो बढ़ा रहे हैं और जो म्यूचुअल फंड हैं, म्यूचुअल फंड हाउसेज हैं, वो भी इस कंपनी में धीरे धीरे अपना स्टेक है वो बढ़ा रहे हैं। तो आने वाले टाइम पे इस कंपनी के लिए एक पॉजिटिव चीज़ है। और जिस हिसाब से मैंने वीडियो की शुरुआत से लेकर लास्ट तक बताया कि ये जो कंपनी इक्विपमेंट जो भी बनाती है, आने वाले टाइम पे इसके इक्विपमेंट की रिक्वायरमेंट डे बाय डे यहाँ से बढ़ने वाली है।
तो आप इस कंपनी का जो शेयर है लॉन्ग टर्म तक अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हो। और अगर आप इसको लॉन्ग टर्म तक अपने पोर्टफोलियो में रखते हैं या लॉन्ग टर्म के लिए अपने पोर्टफोलियो में रखते हैं तो इसका जो यहाँ से भाव है आने वाले तीन से चार साल में आपको लगभग तीन से पाँच गुना यहाँ से हो सकता है। बाकी जो चीज़ें हो मार्केट पे डिपेंड करती हैं और इसका जो मैनेजमेंट है उसके पास में लगभग पचास साल का एक्सपीरियंस है। आपने इस वीडियो में इस कंपनी के बारे में पूरी स्टडी की तो इस वीडियो को देखने के बाद में या इन्फॉर्मेशन को स्टडी करने के बाद में यहाँ से पता लगता है कि इसके जितने भी इक्विपमेंट हैं उनकी आने वाले फ्यूचर में बहुत अच्छी डिमांड रहेगी और इस कंपनी का जो मैनेजमेंट है वो भी वेल एक्सपीरियंस्ड है, इसकी जो टीम है वेल एक्सपीरियंस्ड है। तो आने वाले टाइम पे अगर ये कंपनी यहाँ से कैपेक्स भी करना चाहे तो उसको एडिशनल लैंड परचेज करने की रिक्वायरमेंट नहीं पड़ेगी। ये इस कंपनी के लिए एक पॉजिटिव चीज़ है और इस कंपनी का जो मार्जिन है अभी लगभग दस परसेंट के आसपास है। तो यहाँ से अगर वो इंक्रीज़ करके अगर बीस परसेंट के आसपास ले आएँ तो इसकी प्रॉफिटेबिलिटी है, जो प्रॉफिट है वो लगभग वैसे ही डबल हो जाएगा। और जब धीरे धीरे यहाँ से इसकी सेल्स इंक्रीज होगी तो उससे इस कंपनी का जो फ्यूचर आउटलुक है यहाँ से अच्छा खासा और पॉजिटिव देखने को मिलता है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इस कंपनी का जो स्टॉक है परचेज करके अपने लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो में रख सकते हैं लगभग तीन से चार साल के लिए। और तीन से चार साल के अंदर मैं यहाँ से उम्मीद करता हूँ कि जो स्टॉक का है इसका यहाँ से तीन से पाँच गुना आसानी से हो सकता है। बाकी जो चीज़ है मार्केट, शेयर मार्केट के अंदर ऐसा कोई भी फिक्स नहीं होता कि ऐसा होगा ही हंड्रेड परसेंट। ये इसके फाइनेंशियल्स, इसके फंडामेंटल्स और इसके मैनेजमेंट और इसके जो इक्विपमेंट जो मैन्युफैक्चरिंग करता है उसके फ्यूचर डिमांड और फ्यूचर आउटलुक को देखते हुए मैं यहाँ पे ये चीज़ें आपको बता रहा हूँ। आप इस स्टॉक को परचेज करने से पहले एक बार इस कंपनी के बारे में पढ़ें और अगर कुछ आपको इसके अलावा कुछ इन्फॉर्मेशन या कुछ ऐसी अच्छी चीज़ मिले तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और मुझे बताएं। मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और आपके काम भी आएगा। धन्यवाद।